नमस्कार, शुप्रबात, आज हम बात करेंगे अंतरिक्ष, जीविग्यान, स्वास्त वा खादे के संबंदे, इस व्याख्यान को की सुरुवात में सबसे पहले मैं यह एक चित्र दिखाना चाहूँगा, यह चित्र जो आप देख रहे हैं यह वालरी पॉलियोकॉफ जो एक एस्ट्रोनाट थे, उन्होंने करीब 437 दिन अंतरिक्ष में लगातार बिताये थे, उनके पास यह एक विश्व रकॉर्ड है, कि उन्होंने बहुत लंबे समय तक अंतरिक्ष में अपना एक साल से अधी का समय बिताया था, इसके कारण जब वो पृत्वी पर आये तो वो चलने में बिलकुल असमर्थ थे और वापस उनको अपनी जीवन सेली, जो नार्मल जीवन सेली होती है, उसको प्रकट करने या उसको अपनाने में करीब उनको 6-8 मेने लगे थे, जब इस तरह की स्तिती उत्पन होती है, तो उसे हम आर्थराइटिस और अर्थोस्टेटिक अर्थोस्टेटिक इंटॉलरेंस कहते हैं, जो कोई भी व्यक्ति जो लंबे समय तक अंतरिक्ष में बिताता है, तो उसके साथ ये समस्याएं आम होती है, हम कुछ इस पिक्चर के बाद हम यह देखना चाहेंगे, हम फबसे पर यह देखें कि जो जीवन धरती पर है और जो कि आप अंतर हैं, तो पहला अंतर तो आप जानते ही है कि जो धरती जो है वो बहुत सारी हरियाली और डिफरेंट जीव जन्तु जो है वो धरती पर रहते हैं, जब कि आकाश में आप और अंतरिक्ष के अंतरिक्ष में बेसिकली आप अक्सर अकेले होते हैं, इसके अलावा जैसे कि आंतरिक्ष में जगह होता हैं, वह काफी तंग होता है, क्योंकि आप का पूरा दिन चरिया है वह बहुत सीमित स्थान में ही व्यतीत किया जाता है, तो अगर आप सोचे लेकि आपको कहा जाए कि तो आपको केवले कार में रहने दिया जाएगा और आप घार से बाहर नहीं निकल सकते हैं तो आपको कैसा हमसूस होगा तो लगबग उसी तरह का जो भाव जो है वह जितने भी अंतरिक्ष चात्री होते हैं उनमें भी भाव उत्पन हो सकता है तो क्या होता है कि इसके कारण उनको बहुत कठिन साररिक एवर मानसिक प्रसेक्षन की जरुत होती है ताकि इन विसम परिस्थितियों में भी वह अंतरिक्ष में रह सकें दूसरी सवस्या और दूसरी जो अंतर है वह हम देखते हैं कि अंतरिक्ष में क्या होता है कि दिन और रात बोलके कोई सपस्ट समय नहीं होता है जैसे हमारे पास हम कह सकते हैं कि 24 गंटों का एक दिन होता है और वो दिन या रात मुख्यता सूरी के उदय और अस्थ से निधारित होता है कि जब आप अंतरिक्ष में होते हैं तो कुछ ही समय बात कि पचीस से तीस और असी मिनट के अधल तोरान आप एक बा सूरी को अस्थ होता हुआ और एक बार सूरी को निकलता हुआ देख सकते हैं इसका असर यह होता है कि आपके पास दिन और रात में अंतर करने की कोई जो चंता हमारे पास होती है वो नहीं रह जाती जिसके कारण क्या होता है कि आपके बहुत सारी एक्टिविटीज जो है जो दिन और रात के आने और जाने से प्रभावित होती है, आटि क हमेद सारी सैकल और जो चक्र है वो बिगड़ जाता है. जैसे कि रात में आते ही एक नीन आना सोभाविक होता है, ंति कि आप सोचें कि हर चालिस मिन ना तो तो आप आप काफी कन्फ्यूज होंगे और आपको लगेगा कि अब मुझे सोना चाहिए कि नहीं, तो एक विसम परिस्थिती बनी होती है, इसके अलावा और भी चुनौतियां हैं, जैसे कि अगर आप स्पेस में किसी भी वर्ष, किसी भी कारण वर्ष बाहर जाते हैं, मुखिता आपने सुना होगा कि बहुत सारे एस्टोनाट्स स्पेस स्टेशन पर और इंटरनेशन स्पेस स्टेशन पर जाते हैं, वो विविन प्रकार के कारियों को अन्याम देते हैं, जैसे हबल टेलिस्कोप को ठीक करना इत्यादी, जब यह सारे कारे किये जाते हैं, तो यह एक व्यावस्था बना के रखनी पड़ क्योंकि एक बार अगर आप उस स्पेस स्टेशन से मुट अपने आपको किया तो फिर दुबारा कोई संभावला नहीं होती है कि आप वापस अपने स्पेस स्टेशन पर जा सके यह एक बहुत बड़ा जोकिम होता है और लगबग हम कह सकते हैं कि जान जाने की नौबत होती है जैसा कि मैंने कहा कि कोई सूर्य और दिन और रात नहीं होता है इस तरह से कोई टाइम कीपर नहीं है हमारे जीवन में आजकल हम घडियों का इस्तिमाल करते हैं बद हम अगर देखे तो जानवर और पौधे वो बिना घडियों का भी दिन और रात के हैसास को महसूस करते है वह सारा जुकतिविति होती है वह सूर के आने और जाने से होती है किन्तु इस पेस में ऐसा कुछ नहीं होने ऐसी वस्ता नहीं के कारण एक विसम परिस्तिती बनी रहती है कुछ नौर्वल और जो हम दैनिक दिन्चरिया में करते हैं जैसे कि नहाना और मूद होना इत्यादी उस सभी बेसिक और मूलभूत गति वीदियों में भी बहुत सारी चालेंजिस होते हैं जैसे कि अगर आपको नहाला है तो वहाँ पानी के उपलबता नहीं होगी आप बिसिकली उस तरह के सैंपो का इस्तमाल करते हैं जिसे केवल सर पे लगा दिया जाता है और बिना दोई उसमें कोई भी पानी नहीं डालेंगे और सीधा आपका बाल साफ हो जाएगा उसके ब तो यह एक इन सभी जो परिस्थितिया है वो उसको दर्साने का बेसिक मकसद यह है कि आप जाने की जो जीवन की जो बेसिक और जो मूलभूत गतिवी दिया है उसको करने में भी स्पेस में या अंतरिक्ष में एक बहुत बड़ा चालेंज होता है और उस वह चालेंज जो है वह बढ़ता चला जाता है और भी कुछ अंतरिक्ष में उपस्तित परियावरन के अलावा सो यह हम कुछ चित्रों को देख पा रहे हैं कि जिसमें एक अस्ट्रोनोट जो है वह किस तरह से सोता है तो यह लगभग एक चामबर में केवल 6 या साथ 4 सोहने का उफसर की जगह में वह सोता है कोई विस्तर नहीं होता है विस्तर नहीं की मज़े से आपको वह कंफर्ट नहीं लगेगा जो आप एक नॉर्मल विस्तर पर या जमीन पर लैट कर में रहते हैं तो इसी प्रकारości अप जो समय बिताएं में वह बहुत चोटे से ते क बैट कर अपनी लापटोप पर काम कर रहा है इतनी तंग जगह होती है और जो बार का पर्यावरन है वह एक अंतरिक चात्री किस तरह से काम करता है विबिन स्पेस सूट में रहते हुए यह कुछ तस्वीरें हैं जो इन सारी गती वीदियों को जो मुल्भूत चैलेंजेज है वह इसको दरसाता है अंतरिक्ष के छेत्र में इन सभी चैलेंजों के कारण क्या है कि आजकल और हम कहें कि पिछले कुछ पांच-छे दसकों से जबसे अंतरिक्ष की आतरा सुरूई है इस जीवन को किस तरह से सरल बनाये जाए और क्या-क्या गती वीदियों में किस तरह से हम डिफरेंट एस्टोनाट्स को हम मदद कर सकते हैं उसके लिए लागातार अध्यान किये जाते हैं और जिसके फल्शरूप क्या हुआ है कि आजकल जो है वह अंतरिक्ष विज्ञान से सम्मंदित एक स्पेशलाइजड ब्रांच डवलप हुआ है जो पसू चिकट्सा और पसूजी विज्ञान के अंदर हाता है कुछ जी विज्ञान वच कछ पा दोजी विज्ञान के अंदर और सम curriculum विज्ञान के अंदर बिया माइक्रो ऑनिज्ञ्न स्टूछी के अंदर भी जो अंतरिक्ष के वातवरण में पश चीया जाथ है इस सब का अध्यन किया जाता है पशु विज्ञान में पशु जी विज्ञान में मूलता हम एक कंट्रोल इंवारमेंट यह हम कहें कि जिसे एक बंद इंवारमेंट में काम करने की कोशिश करते हैं जिसमें हम different और अलग अलग कशेरुक और अकशेरुक और different जीव जन्तों का अधियन करते हैं मुख्यता इसमें देखा गया है कि लोग मानों के साथ साथ कुछ चोटे जीव जैसे की चुमों पर एक एक्सपरिमेंट किया जाता है जिसमें यह देखा जाता है कि क्या कोई परिवर्तन जो है उनकी सारेरिक रूप से या जैनेटिक रूप पे कोई परिव है कि नहीं बहुत लंबे समय तक अगर वो स्पेस में रहते हैं यह सारे अधियन जो होते हैं वह प्रशु जीव विग्यान के अंदर आता है इस अगर आप डिटेल में जानने को सिज करेंगे तो यह मूलता आप देखेंगे कि जो यह अधियन होता है वह मेडिकल और इंज दोनों चेत्रों का एक समयोजन होता है जिसके अंतरगत आप पश्वों को पश्वों को अध्यां करते हैं जैसे कि अगर यह जानना चाहते हैं कि अंतरिक्ष वातावरन में पश्वों पर क्या असर ुश्वृता पडका था वह काफी जादा होता है अंतरिक्ष विमान में या श्पेस इस्टेशन में जिसके कारण क्या होता है कि उन सब जीव जन्तोंगे पर एक नकारात्मक असर पड़ता है उन सब चीजों के अध्यन करने की आवश्यक्ता होती रहती है और वह जो है प्रशु जी विज्ञान के अंदर किया जाता है. उसी प्रकार पादव जी विज्ञान भी है, क्योंकि जो मानों जो है वह किवल जीव से ही प्रभावित नहीं होता है, किम्तु अगल बगल जो डिफरेंट पोदे होते हैं, उनका भी काफी मानसिक असर मनुश्यों के जीवन पर पड़ता है और साथ में ही जितने भी पौदे या चोटे प्लांट होते हैं वो जब स्पेस में जाते हैं तो उनकी भी गतिविदी और उनके जो कारे करने की जो सैली है वो भी परिवर्तित होती है इस परिवर्तन के बहुत सारे कारण है जैसे कि अगर आप देखें तो तो कि वहाँ ग्राविटी नहीं होती है और जो गृत्वा करशन की पूरी कमी होती है जिसके कारण एक असर जो है उन पौदों के प्रोथ परता है यह सारे अधियन जो है पादव जी विग्यान के अंदर किये जाते हैं एक और बहुत्पूल बात कि पौधों को ना केवल खाद्य या खादी के लिए इस्तमाल करने की आवशक्ता आती है क्योंकि बविश्व में हम चाहते हैं कि जो मानाव है वह धर्ती से मंगल की हो है तो इतने समय इतने देरकालिन अंतरिक्ष में गमन करने के समय क्या होगा कि आपको खादी आपूर्ती की एक विवस्था बौलानी पड़ेगी क्योंकि आप इतने सारे खाद्य नहीं ले जा सकते हैं जो छे से आट मैने तक चले और अगर आप उसको ले जाने की को सिस कर जो इसको इस अंतरिक्ष में डालने की और अंतरिक्ष में जो ले जाने की विवस्था होगी उसमें काफी कॉस्ट बढ़ेगा और अभी तरक उस तरह के रॉकेट उपलब नहीं है जो उतने जादा सामगरी को लंबे समय तक ले जा सकें उस केस में आपको एक विवस्था और ऐसाटें जाए कि फिए उसी तरह की विवस्था हमें इस पेस में भी और अंत्रिक्ष जयान में करने की जरूत पड़ी है की तु एधियन किया जाता है इसका एक बत्कून कारण यह है कि आप किसी भी परिस्तिति में के टानू को अपनी जीवन से अलग दिनी है, जैसा कि हम जानते हैं कि करीब 2-4% जो हमारा वजन होता है, उसमें हमारे सारे रिक में शरीर का वजन उसमें 2-4% के वजह से होता है, और वह अलग-अलग रोल आदा करते विविन प्रकार के गठिविजियों को करने के लिए। इसलिए किटानु विज्ञान भी एक जो विशेज परिस्तिती में अंतरिक्ष में कैसे कार करते हैं उसके बारे में अध्यन किया जाता है। अगर हम पादप जी विग्यान की बात करें तो हम इसके अंदर यह स्टड़ी किया जाता है कि क्या कोई ग्राविडी के कारण क्या जो उसके रूट्स होते हैं या जो कोशिकाएं होती हैं उन्में किस तरह का परिवर्तन होता है। यह भी अध्यन के द्वारा पाया गया है कि जो हमारे जैनेटिक रिस्पॉंस होते हैं और जो हम कहें कि हमारा सरीर एक विविन जैनेटिक और जीन से बना होता है। उस जीन में उस जीन की जो कार करने की शाली है वह भी अलग अलग जगा पर चेंज हो सकती है। वातावरं के अरशार चेंज होता है। और यह भी देखा गया है कि पौधे भी इस तरह के जीन में भी परिवर्तन पाया गया है। कुछ जो जीन होते हैं वो एक्टिव हो जाते हैं कुछ जो डॉर्मेंट होते हैं जो प्रित्वी पर है या उल्टा हो सकता है इस सारे अध्यन जो है वह जी विग्यान और पादा विग्यान के अंतर किया जाता है इन सारे अध्यन का मूल जो है वह यहां देखा गया है कि मूल था क्या अंतर है अंतरिक्ष और प्रित्वी पर और इन में से कुछ विशेश रूप से कारक हैं जिसको । कंसेटर शन में लिया गया है जैसे कि कुछ कारब पार भव जरह जरु रिख वाहन do Aka यह है की कारशों होता है और हमें और करें कि बहुत कम करेंट आतरिक्ष में होता है दूसरा यह है कि aanutiट्रिक्ष में है वह आयनन waiting पीकरण, आयनित विकरण, और irradiance जिसको कहते हैं वा काफी ज्यादा होता है। कि यह कारण क्या होता है कि जो भी विकरण, जो सूरी से निकलती है, वो सीधे वस्तु ए हंत्रिक्ष में होती है। पर पड़ती है जो होते हैं और दिन और रातना होने के लिए कारण जो एक एक सिस्टम होता है जो हमारे शरी में एक समय का जाक्र को रखने का तरीका होता है। वह लेक खराब हो जाता है जिसके कारण लोगों को बहुत सरे समस्या होती है जैसे कि वह सो नहीं पाते हैं और कब जा दिन और रात का कोई जो ट्राक है वह नहीं रख पाते हैं इसके अलावा वहां पर यह भी देखा गया है कि जैसे कि CO2 है यह जो करबन डाकसाइड है वह के मुकावले स्पेस स्टेशन अगयारा सब में लगभग दसगुना होता है और वायूमंड ले दवाव भी काफी ज्यादा होता है स्पेस स्टेशन में और जैसे कि आर्थ के मुकावले साथ में यह भी देखा गया है कि जो स्पेस स्टेशन है उसमें जो ऑक्सिजन की उमा पर पाया जाता है इस विसम परिस्तितियों का कारण क्या होता है कि जैसे कि नैट्रोजन जो हमारे वह तरण का लगबग तीन चौथा ही भाग होता है अगर वह इतने अधिक कंसेंट्रेशन अगर और हम कहें कि सांदरता जो अक्सिजन किया वह बढ़ जाती है जिसके कारण क होता है कि हमारी कोशिकाओं में एक परिवर्तन होता है जिसके कारण हमारे कोशिकाओं के फार्क परता है और जो नैट्रोजन डायकसाइड वो बबल के फॉर्म में और बबल के रूप में और बुल्बले के तरह हमारे कोशिकाओं में फस जाता है जो बाहर में निकल पाते इस तरहे काफी समस्या होती है, इसके कारण यही देखा गया है, कि जब भी कोई अंतरिक्ष्या दे जाता है, तो उसे 100% अक्सिजन के वायू मंडल में रखा जाता है, कुछ गंटों में लिए फिर नेटोजन डायकसाइड के वातारन में रखा जाता है, फिर दुबारा यह स तो आप अकेल का जो परिवर्तन है, उसके सरीर जो है, उसको अड़ाप्ट कर सके और इसके हसाब से अंतरिक्ष्में उसे कोई समझ्या ना हो, जो अंतरिक्ष्पे जो अंतरिक्ष्म लगबग 50 गुना होता है, जो अर्थ पर पाया जाता है, और सबसे बड़ी समस्या जो तो इस तरह से भी सोचेंकि आप एक यान में बैठें आर्ट अपको पता आप अपने घर को देख पा रहे हैं जा नहीं सकते हैं तो यह एक अजीब सा एहसास होता है जिसके खारन काफी मनगायक्व पर दवाव पड़ता है, जिसके कारण लोगों को आप जो आप आप रहे हैं उनको समय समय पर कौंस्लिंग के आवश्यक्ता होती है तो आप ये सारे कारण जो होते हैं, इन्हें कहते हैं, गहरे आंतरिक्स तनाव और अगर हम बात करें तो दीप स्ट्रेशर भी करा जाता है इसका इन पांच जो मुख्यकारक है, इसको केंदर में रखते हुए सारी चिकिटसा व्यवस्था और मानुवी रहनसान, खाने पीने की व्यवस्था यह सब की जाती है तो जैसे कि हम देखें कि अगर वीकरन से अधर्ण क्या क्या जो कि मैं तो पहला तो यह है कि अगर वीकरन काफी तेज completin होगी तो आपको cancer जैसी तरा यह हो सकती है हमारे दंत्री का तंच पर इसका असर हो सकता है इस से पटने के ही उपाई क्या कई है, कि हमें कुछ स्थाह के स्पेस सूप होने चाहिए जो विक्रन का किसी भी प्रकार के विक्रन के हमारे सभी तक न पहुचने दिया पॉप जाएं। साथ में हमें यह भी खिया रखना पड़ता है कि जो भी वमारे स्वास्त के लिए वाइटल नंबर्स होते हैं, जैसे कि हमारा रख चांप हुआ या हमारा जो डेली इंटेक फूड की जो कालिटी हुई या हमारे डिफर, कुछ स्वास्त की जो जैसे कि हमारा इस तरह की बेसिक जो वाइटल होते हैं उसको जो लगतार मोनिटरिंग करना पड़ता है और यह सारी विवस्ता आटोमेटेड सिस्टम में होने चाहिए ताकि यह जो निगरानी है यह लगतार होते रहने चाहिए और कभी-कभी क्या होता है कि इन सभी विकरन आधारिज के जोकिम के अंदर आहार भी एक बहुत महत्वून का कारे करता है और आपको यह भी खैल रखना पता है कि जो भी आहार आप ले वह आपकी विकरन रहित हो और उस पे विकरन का कोई दवाव ना हो इस तरह के आहार को लेने की अवश्यक्ता होती है फिर जै कि अगर जैसे अगर से में अखेला पन तो अकषर यह जिसके कारण क्या होता है कि आपके अबवार रभड परिबरतन होता है निन नहीं आने के जिए से थकान सा थकान k mix ओन होता है चीजों में मन नहीं लगता है और उस उस इस्तिती में कुछ स्वमोन लियंकन और हम कहें कि कुछ टेस्ट लिये जाते हैं जो हर एक ऐस्टोनोट्स को कुछ-कुछ समय के अंतराल पर देना होता है जिससे यह पता चलता है कि वह ज़वन की मांसिक इस्थिति है वह स्वचारू प्रूप से काम कर रही है अगर उसमें उनके स्कोर में अग कितसक होते हैं वह उप्यूग्त जो है वह सुझाओ दे सकते हैं और उसके हिसाब से उनके स्वास्त को ठीक किया जा सकता है इसके अलावा कुछ अवास्य वास्तित या वर्चौल रियालिटी के सिस्टम भी दिया आते हैं ताकि उन्हें है महसूस हो सके कि वह अकेले नहीं होते हैं प्रिशफी पर उबद्ध हैं बाहनों के साथ रहे तो एक हर्याली की इख उनके वह हुआ है कि यह चुटी छुटी ग्रिया का हिस्सा होती है जो हमें अकेले पंसे वह लगने वे लगने में यह वह लगने लोगने झाय स्टम सिथ मदद करता है कभी तो भी क्या होता है कि जब आप बहुत दूर हो तो इसके अपने घर से गर बहुत दूर होते हैं तो आपके पास बहुत सारी चुनौतियां भी होते हैं जैसे कि यह हो सकता है कि जो आपके पास दवाएं आपके नहीं दवाएं आने में काफी समय लग सकता ह जो भी भोजन दिया दिया आपके पास उतलब्द होते हैं, उनको एक सही तरीके से पने पास रखने की चुनौती होती है, आप किसी भी खाद्यों को वेस्ट नहीं कर सकते हैं, आपको उसका एक पर इस्तिमाल करना होगा, क्योंकि अगर उसमें कमी होगी, तो आपके उसका आ आपके स्पेस में अवलिबल है, वो आपकार इंगा करें, उसमें क्या किया है, यह सारी जो है चुनौतियां होने के कारण आ सकती है, तो इसको देखते हुए हमें यह यह देखा गया है कि कुछ प्रकार के और कुछ खाद्यों और दवायों की पैकेजिंग की जाती है, इस तरह से वर्च्वल असिस्टेंट होते हैं, जिसको मावासी सहय कहते हैं, साथ ही साथ जद्धानी ग्रूप से आपको डिफरेंट डिशिजन लेने में और जिसमें AI का इस्तमाल भी किया जा सकता है, जो आपको यह मदद यह सूचना दे सकता है कि आप इस परिस्तिती मे किस तरह के आप निन्ने ले सकते हैं, इस तरह से वर्च्वल असिस्टेंट जो है, वह भी जो है, वह दूर होने से प्रत्वी से दूर होने की जो संबंदित चुनातियां हैं, उनमें यह मदद कर सकता है, यह भी देखा गया है कि जब आप माइक्रो ग्राविटी कंडिशन या हम कहें कि सुक्ष में गृत्वाकरशन स्थिती में रहते हैं, तो उसका प्रभाव हमारे सरीर पर परता है, जैसे कि हमारे मांसपेसियों का द्रभ्यमान कम हो जाता है, क्योंकि गृत्वाकरशन ना होने के कारण हमारे मांसपेसियों को बहुत ज्यादा मुवमेंट करन के लिए बहुत जादा रवाइनत करने के रहागे नहीं परती है। और शरीर में ये वह स्था है कि कोई भी चीज जिस का इस्तमाल आप नहीं करेंगे या जिस का इस्तमाल दिन गटा जाता है, तो उसका धेरे धेरे सरीर से त्याग कर दिया जाता है। इसके कारण किा होता है, कि आपकी मास स्पैस्यों का दृब इमान कमी होती है और हड्यों की हानियो नहीं सुनु हो जाती है, प्रते दिन कुछ MG के साफ से, बिलिगराम के साफ से different हड्यों का हान्स होना सुनु हो जाता है. जिसके कारण कुछी समय बाद बहुत सारा जो हड़ी से हड़ियों का जो मास है या जो इसका तरह बिमान है हुआ गट्टा चला जाता है इसके अलावा यह भी पाया गया है कि जो भी ऑर्गन हमारे सरीर में होते हैं जैसे कि एक हिर्दा है इसका शेप जो है वह भी विक्रित हो जाता है इसका मुख्य कारण यह है कि अगर हम अंतरिक्ष में देखे तो ग्राविटी ना होने के कारण द्रव जो है वह समान रूप से एक बॉल की सटल में फैलने की कोसिस करता है जिसके कारण वह एक गोल बॉल के फॉर्म में जाने की कोशिस करता है, जिसके कारण जितने भी हमारे अंग है, वह भी एक स्फेरिकल या बॉल के फॉर्म में सेप लेने के कारण, उसका आकार जो होता है, वो भी विक्रित होता है, इस आकार विक्रित के कारण जो हमारी धंग प्रभावित होते हैं तो यह एक एक चोड़ा सा एक्जामपल है जिसमें पता चलता है कि अध्रिक्ष में भारहंदा के कारण हमारे जो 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 अंग है वह किस तरह से विक्रेट होते हैं साथ में यह जैसे कि हम जानते हैं कि जब भी हम चलते हैं या हमें सीधा रखने के लिए हमारे कानों के पीछे एक कुछ द्रव्य होते हैं और कुछ बालों के सिस्टम होते हैं जिससे हमें यह अपने आपको संतुलित करके दो पायराँ पर चलने में सुधाएं होती हैं उसमे इस कार्य में जो दरव्य जो है उसमें गृत्वाकरशन का एक बहुत बड़ा योगदान है अगर वह गृत्वाकरशन नहीं होगा तो हम जो दिशा की और जो हमारा अपना जो सेल बैलेंसिंग सिस्टम है जो अपने आपको हम संतुलिद कर पाते हैं और दो पैरों पर चंग वह नहीं हो पाएगा और जिसके कारण जो है हमें चक्कर सा आ सकता है चुकि अंतृप्ष में यह गृत्वाकरशन की कोई संभावना नहीं है तो जिसके कारण यह संभावना यह परिस्थिती उत्पन होती है और उस इस्तिती में आपको एक जो आपके जो बेसिकली इसको लुट देखते हैं और आपको एक जाता है उसमें हाइप प्रेशर सिस्टम पनाइजाते हैं आपको बत्वाकरशन की कराने के लिए कुछ स्पेस्फिक शिस्टम होते हैं ताकि आपका नियुरो वस्टिलर सिस्टम जो है वाक्ति चिलता रहे और वह आपको सीधार रक सके और अपने आपके जितने भी ग्यानी इंद्रियां है जितने भी मोटर रिलेटेड और जिसे हम कहें कि हाथ पर चलानी के च्छमता है उसका लगतार टेस्ट किया जाता है बहुत ज्यादा अगर आप लंबी अब्दी में रहेंगे तो आप उसके अलावा बहुत सारे दूसरी कि आपके वहतारन नहीं बदला नहीं जा रहा है तो बहुत सारे दूसरी के करण वहां जमा होते हैं बहुत समय तक अगर आप एक सुक्रे चेतर में रहते हैं तो वहां प्रदूशन की समस्या बढ़ जाती है इन सब को देखते वे आपको एक नहमित सपाई और एर फिल्ट होती है ताकि आप यू इत्यादी की गुमगताय बढ़ाय रख सकें नियंतन और समय समय पर आपका टीका करनी किया हुए सकता होती है और तेप्रेचर कंट्रोल सिस्टम किया हुए सकता होती है जो इस तरह के दवावों को और इस तरह के तनावों को कम करने में साहब होते ह जह एक सार करें जो इसनके दो क्रमुग के जाता है गले ही खमाल से कंज से इसके दो प्रमुग भाग है एक है कि जो प्रिमेंटल मॉडल가 गाला है जो अन्तरिक जिकीत्सा पेंगर जो होता है अजल से कंज स्वेक्सित गटाइ andere लिए और गूते है तो अगर आप देखें वह पांचों कारण जो तरिक्स ये तनाओ है जैसे कि राडियेशन और यूंतम गृत्वाकरशन या ग्राविटेशन उसके बाद एक उस्टार इंवार्मेंट जो है जो चोटे कंपाइंड एरिया या स्माल जो तन चेत्र हैं उन सब कारण से जो भी जी समस्यां उत्पन होती है जैसे कि अगर आप एक छोटे से बन जगांग रहेंगे तो अपका मूद कराण हो सकता है, आपका कर्केडियर विदम कराण हो सकता है, रिट्नेस में कमी आ सकती है, नूत्रिशन आपको प्र नहीं मिल सकता है, इन सब को विवन प्रकार के जो दर्ती पर उपस्ती चिकिटसक है वो आपको सज़ेस्ट कर सकते हैं उसके असाब से कारी किया जाते हैं। कुछ एक्सपरिमेंटल होते हैं जिसमें मुख्यता बायलोजिकल या जिनोटिक और जिसें वनसिक अध्यान को पाट होता है वो एक्सपरिमेंटल मॉडल के अंदर आता है। जिवेन प्रकार की जीवें को मुख्यता हाई राडिसटल या माईक्रविटिक प्रामाव परता है। उसका अध्यन कीया जाता है। इस अध्यान के बाद हमें यह भगा चलता है कि इन सभी जो मुखिता रेडियेशन और ग्राविटी फीड या हम विकरेंड के कारण और जो गुत्वाकरशन के कारण जो समस्यां उत्पन होती हैं, उसके कारण जो जीव पर के इस तरह के चेंज होते हैं, उसके जीव पर क्या क्या चेंज होते हैं, और सब चीजों को अध्यान करके हम एक प्वापर स्टडी के बाद यह भी पाया गया के बाद हम यह पता लगा सकते हैं कि कि किस प्रकार के मेडिसीन जो है वह डिफरेंट अल्टरिक श्यात्रों को दिया जा सकता है, जिसे कारण क्या हो रहा है कि तो ऐसा नहीं है कि जैसे आपको भुखा आ है तो आप एक ही प्रकार की दमाय सारे चार सभी लोगों को दे सकते हैं, इस तरह के अध्यान से क्या होता है कि हर एक वेक्ष्टिक को एक विषेज प्रकार की दमाये दी जा सकती है, और इस तरह की जो एक्स्परिमेंट है वह बाग धाल जैसे कि इसमें बादानाली का छिकित्सा योजना एक बहुत बड़ा भाग होता है, जिसमें खर समय पर किस समय पर क्या लेना है, क्या करना है, उसकी एक डिटेल शार्नी होती है, और उस शार्नी को एक प्रापर तरीके से फालो किया जाता है, ताकि आपति में आप लिया जाता है यहां पर जाते हैं कोंग conversion में उसे मेजर्मיה चाहते हैं हुन सारे खेटी होते हैं को करूयाह वजान करने के लिए सुजाओ दि सकते हैं। अंत्रिक्ष में प्रमुक्ष रहें जो एक प्रमख चेत्र हैं, वह 안त्रिक्ष्ài हातेingen素 भोजन भी है और या कुछ जो आप पिक्चर देख रहे हैं या स्पेस्पिकली और हम बात करें तो एक अंतिक्ष में किस तरह के भोजन दे आते हैं उसका कुछ चित्र दिया गया है इस में हम देख पा रहे हैं कि जो भी भोजन है उसकी और उसका जो मात्रा है वह सिर्फ इतनी है कि आप एक बार में ही और एक बार जब आपने खोला तो सीधे अपने आप में ले ले जिए और उसको खत्म हो जाता है ऐसा कुछ भी नहीं है कि इस तरह के अंतिक्ष में एक भोजन संदक्षित करने के जो भी सुद्धाय बनाई जाती है जो भी सिस्टम बनाय जाते है वह इस तर एक बार मुक्षिता अगर आप देखे तो अंतिक्ष भोजन का जो प्रकार है उसका जो पासा बेसिकले हम देखे तो जब भोजन के अंदर मुक्षिता यहां देखा गया है कि उसमें जो भी भोजन आप अंतृक्ष पे ग्रांड करे नहीं कि जो भी बन एक रिर शिख न करने के लिए हो उसका घंद तो उच्छे होना चाहिए वह न्यूट्रिस्यस काफी न्यूट्रिस्यस होना चाहिए और पॉस्टिक होना चाहिए साथ में यह भोजन भोजन पैकेजिंग से सम्मंदित कुछ विज्ञान उसमें आते हैं कुछ खादिस अंड़क्शन तक्नीग भी लिया आते हैं वोजन पैकेजिंग का मतलब यह होता है कि जैसे अब में एक बात करूं तो अब आपने देखा होगा कि को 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 ना वागरा सब जो होते हैं वो एक गण जैसे आप खोलते हैं तो इसमें एक बबल या बंते हैं जिसके कारण जो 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 ज़ो चारबंढा एकशाइडिस में रहता है वो बाहर निकल गया का तो घ्र ऑन अंतरिच्छ में ऐसा नहीं किया जा सकता है आपके ब़ोजन जो भी जब हगी आप खोले तो इसा थ कि निकलने चाहिए क्योंकि अगर निकलेंगे तो जो भी छोटे-चोटे जल के कन है वह तरह जाएंगे जिसका आसर जो होता है वह बाद में आपकी प्रयावरंग पड़ता है तो इस तरह से आपको एक पैकेजिंग में भी एक विसेज प्रकार की ववस्था करनी पड़ती है कादिसंट्रक्षण के जो अनक है वह वह सरपथम यह है कि बोजन क्रिस्पी नहीं होना चाहिए या किसी ब्रकार करश बोजन नहीं होना चाहिए कि आप तोड़े और उसके बहुत सारे टुकुडे जो है अगल भगल फैल जाएंगे तो पहला तो यह थारन है क्योंकि अग फैलते रहेंगे, जिसका नुपसान जो है, किसी इंस्ट्रुमेंट के रूप में या हो सकता है, किसी इंस्ट्रुमेंट में छोटे भोजन के कंज आ सकते हैं, जिसके कारें इंस्ट्रुमेंट काम करना बन कर सकता है, अतर भोजन जो है, वो किस पी नहीं होने चाहिए, वो हल कर दोने चाहिए बहुत कम समय में तयार किया सकते हैं उसे खाने में भी बहुत ज्यादा मसक्रत ने करनी पड़े इसकी भी देखनी चाहिए साथ-साथ भूजन का संदुक्ष्ण काफी लंबे समय तक होना चाहिए उसमें उपयोग प्वास्टिक हार होना चाहिए और जो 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 प्रफ्रिज भोजन ले आते हैं उसमें रेफ्रिज अरेटेशन की या उसको किसी भी तरह से फ्रीज में रखने की ज़रोत नहीं होगी चाहिए यह या एक तो यह बेसिक चार कि प्रथम मानक है जो किसी भी उंत्रिक्ष भोजन से जो यह जा किया जाता है कि कोई भी भोजन ने जा सकता है या उसका जो क्योक विप यह किया सकता है कि अब जैसे geben देखता है कि लिखार कर शमेंaya की बहुत इस बड़ा आप होता हैं तो इसमें अगर देखें तो यह एक पाथारी प्केजिंग है काफी पुरानी टकनीक है इसमें भोजन को को ट्विब के फम में रखा जाता इसका ऐस्ती खा daha इसका बूंब झाझ जाए सतार एक एक स्पेस्पिक और आखे है की एक आहर निवाले में निवाले में जिस्पोजिन का कर सके उस्तवा से क्गेज हम दिखाया गई आव interpreश परह सुच अधरीक video जैसे कि जो भी पीने के लिए सामगरी है उसमें मुलता जिसको निरजली करित बोजन करने के बाद उसमें पानी मिलाकर फिर उसे का इस्तवाल में लिया जा सकता है इस तरह के पैकेजिंग का रवस्था की गई है अगर आप देखे तो आजकर आप देखते हैं कि बहुत सारे कारण द्रीव में अ कअः को निकाल दया जाता है और उसे ही परां हार पैकेजिंग की जाती है इस तरह की पैकेजिंग इंग की जो विकास वह पहले इंत्रिक्री जान देन के लिए गाया था वो देरे देरे अब धर्ती पर भी नंब समय तक और किसी भी बोचन देखी जारी है यह एक छोटा सा एक्जाम्पल है जो अंत्रिक्ष पे किस तरह का निजर रेकरित भोजन होता है जिसे छोड़े-छोड़े साचेट में रखा जाता है जिसे हम कॉंडिमेंट किट्स कहते हैं इसमें इक स्पेस्फिक और हम कहें तो एक विशेस प्रकार से जाता है और उसे निर्जलित किया जाता है ताकि उसमें कोई किसी प्रकार की नमी निकालने से यह होता है कि भोजन जो है वो लंबे समय तक रहता है अगर कुछ यह भी दिखा गया है कि जब आप इस तरह की गोलिया अगर मुह में लिए तो आपको एक आइस क्रीम की तरह इक स्यलिंग वाला धुट आप्त होता है यह यहां पर हम देख रहे हैं कि एक सपयस प्रकार क्याश्यन है जिसमें जो भी भोजन हम पहले गर्म कर टेहें, ताकि गर्म करने स्वां जानते हैं कि जिसी प्रकार की कि त्यादी हो वहουश्याल हम मर जाते हैं और उसमन ज़ते ह कर दियाल प्रफेडरेती हैं इक इसमय प्रफुर्ना धी गरम पनिया के उसे इस में पेस्ट के ना आज की अप्रणी का जो है वह पैकेट में डाला जा रहा है और उस तरह से भुजन को एक सेमी लिक्विट फॉर्म या पेस्ट के फॉर्म में चेंज किया जा रहा है इसी प्रकार से बहुत सारे डिफरेंट जिसमें मध्या वरती नमी होती है यह बहुत कम शौल कि बहुत कम वह स्कूदकी हैं उसको की और आजकल पयोग दिखा जा रहा जैसे कि डेट सों जो डेट वगाए चाहज का और देखते हूं Smilealwear , घ कजुर का कम सादानीक बिना वाइयू के पाकेजिंग में देवायाता है उसके बाद यह भी दिखा गया है कि जो अन्तरिक्ष में है वह पेस पकार की रशोई होती है जैसे कि यह देख रहे हैं कि यह एक जीरो स्पेस ओवन है जिसमें आप अब और श्वाइन के इस दर्थी पे करते हैं दोरररर के इस दर्थी बाद श्वाइन करते हैं वैसे इस पेस पे भी हम कर सकते हैं brake आर यह दिख रहे हैं विवेड़ प्रकार के बोचन जो है वह अलाग ज़न पर रखे गए और उस वह बोचन जो है एक शित समय पर लिया जाता है और उसका इस्तमाल जो है वह हम दिविन प्रकार के अंतरी शाहत्री करते हैं या एक special प्रकार का आपका है तो बोजन की मेजा है जिसका इस्तमाल बहुत पहले नासा स्काइलाइब में किया था और इसमें आप काफी परिवर्तन हो चुके हैं इसमें आप देखेंगे कि जितन कि जितने की संबावना नहीं होती है उस परकार से फिर आप देखें कि आजकल अब कुछ प्रकृतिक खर्श्री प्रुष्टम बोजन का इस्तमाल किया जाता है जैसे कि हम देख पा रहे हैं कि इसमें कुछ जूस वगारा का इस्तमाल जो है वह भी किया जाता है आजकल जो पारा रहा है यह एक लाला लाल बैसिकली रुमाई लेटूस पादा है जो काफी न्यूट्रिसियस पा जाता है और इसके खेती का एक एक जामपल है जो प्रोजक्ट वेजी के अंदर आयसेस और अंतरिक्ष स्पेस स्टेशन पर किया गया है उसको यह दर साथ है आपको जै बेजने वाला है जिसे हम यूम नॉट्स कहते हैं और इनके लिए भी कुछ स्पेशल पकार के खाड़े समागरी की जो रवस्ता है वों की जा रही है जैसे कि आप यह देख पा रहे हैं जो वेजिटिवल प्लाव है या बैसिकली उत्मा है इस तरह के चीजों का इस्तमाल जिसमें नचली करन्ड की प्रॉसस के अंतरगत इसका इस्तमाल अंतरगशी में किया जा सके उसके लिए उस तरह की जोजनाईग पर भी कारी चल रहा है आजकल आप देख रहे होंगे कि अगर आप किसी भी बीमान पर अगर आप जाते हैं तो आप इस्टेंट फूद का एक इस्टेंट फूद आप देख सकते हैं जिसमें सिंप्री आप गरन पानी मिलाते हैं और वह बोजन जो है पाथ से साथ प्लेट में परिगार हो जाता है इस तरह की जो व्यवस्था है बोजन में वह अंतरिक श्विग्यांगी देना हो इस तरह से अभी मैं आज अपनी चर् अगर को इपश को और मुझे लेगा बोटना है